हालो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल जैसा मैंने आपके आपसे कमेट किया था कि मैं आपको एक लर्निंग स्रीज प्रवाइड करूंगा एक नई कमोडिटी लर्निंग में जिसमें हम वन बाई वन करके बेसिक से प्रम जीरो स्टेज से सीखेंगे तो सबसे पहले आप मेर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है यहां से आप मुझसे जूड सकते हैं इसमें आपको हंडल लाइक का दिया था कि इसमें हंडल लाइक करना है अभी आपने 50% ही लाइक किया है इस विए से आप थोरा सा लाइक हैं बढ़ाएंगे तो हम फर्दर इसके लिए और आपके लिए अपडेट रेगुलर वे से आने लगी लर्निंग पॉइंट अब यू के लिए तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम चलते हैं जो हमारी आज की लर्निंग स्टार्ट होती है इसका आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो हम पहले देख लेत sesasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasas को कमोडिटी बोलते हैं इस वाज़े हम इसको मॉल्टी कमोडिटी बोलते हैं कि एक ही प्लेटफॉर्म पर सारी चीजे मिल जाती है तो वस्त बिनमा की ज़र स्टार्टिंग हुए थी आपको अगर अपने स्टार्टिंग में पढ़ाई किया होगा तो उसमें आपने देखा ह हाई स्कूल इंटर में जो आप पढ़ाई कर रहे थे तो वहां पर आपको वस्त बिनमा के बिसे में बताया जाता है जब हम एक प्रोड़क्ट के बदले में हम दूसरा प्रोड़क्ट लेते थे जैसे किसी के पास गेहु ज़्यादा होता था तो वो किसी दूसरी मार्केर म लेते थे तो इसको हम वस्त बिनमे करते थे एक वस्त के कंपरेजन में हम दूसरा वस्त देते थे और इसके बदले हम सिमिलर चील लेते थे तो उसी को मार्केट ने थोड़ा सा और एक्सपेंड किया और नए प्लेपर में आके इसको हम मल्टी कमूलिटी एक्सचेंज में लेकर आए, multi community हमें आपर trade करते हैं, लेकिन यहां हम एक product के बदले दूसरा product नहीं देते हैं, यहां हमें product जो मिलता है और digital platform में मिलता है, लेकिन उसके बदले हमें amount भी digital ही देनी होती है, उसके बदले हम product लेते हैं, और साथ में जो इसका starting है, थोड़ावर detail में हम तो सबसे पहले, जो हमारा market है, market एक ऐसा place है, जहां पे आपको buyers भी होते हैं, और seller भी होते हैं, buyer और seller आपस में discussion होता है उनका, कि किस platform पे लेंगे, और क्या उन्हें product चाहिए, अगर उनका दोनों का mutual understanding होती है, तो वहां पे वो कोई चीज़ buy होती या sell होती, simple आप ले सक करते हैं, demand supply, जैसे जिस product की demand जादा होती है, उसकी supply भी अगर उतनी ही है, तो price balance रहती है, इन case अगर demand जादा है, supply कम हो जाती है, तो उसका amount होता है, price होता है, unbalance हो जाता है, इस विए से market में, उसकी price में fluctuations आता रहता है, जब तक कि वो label में नहीं आता है, क्योंकि demand और supply ए करने के भी यही कारण होता है, एक product ज़्यादा costly होता जा रहा है, तो उस time पे इसका मतलब है कि उसकी supply कहीने कहीं interrupt हो रही है, इस विए से market में, दोनों को balance रखने के लिए demand और supply का होना बहुत ही important role play करता है, next अगर हम इसकी बात देखते हैं, तो यह हमारा होगा market का, अब हम companies की बिसे में बात करते हैं, companies जो होती है, एक company है, उसमें multiple share होते है, share का मतलब होता है, उसमें जो उसकी total valuation है, उसकी comparison में उसका अलग अलग parts में divide करना, इसमें share company कैसी बात की manufacturer हो सकता है, service हो सकता है, infra development होता है, कोई institute हो सकता है, या कोई company है, जो registered है, government of India कैसा, उस सारी इसमें आ सकती है, वो अपना कभी-कभी listed होने के बाद भी आपको provide करती है, या आप IPO के थो आ सकते हैं, कभी-कभी unlisted companies में भी लोग अपना share लेते हैं, holding करते हैं, जो आज कल startup अगरा चल रहा है, उसमें भी आप देखते होंगे लगातार shares की बात होती है, इतनी percent हम दे रह कर रहे हैं, ये सारी चीजे इसमें आती है, अब इसमें आप देखते हैं, अगर आप एक company का एक share लेकर रखे हैं, तो आप उसके यहाँ पे बालिक रहते हैं, पार्टनर स्रिप में रहते हैं, ओनर स्रिप में रहते हैं, अब उसके partner है, आप वे जितनी ज्यादा share रहेंग देखेंगे और तीखेंगे हम देखेंगे technical analysis technical analysis में हम support resistance, trend line candlestick pattern यह सारी चीज़ें detail में देखेंगे, total 10 से 15 topic है जिसको मैं one by one करके कबर करूँगा अब सबसे पहले जो basic starting होती है, वो starting होती है जो मैं बोलता हूँ trend negative है, trend उपर है वो होता है DAW theory DAW theory सबसे पहला इन्होंने इन्वेट किया था Charles DAW ने, कि सबसे पहले market में जो इन्होंने एक average निकाला था, जो top stock थे हैं, उनके base पे study किया था यह market का एक से perform कर था, अगर एक trend में उपर जा रहा है, तो उसमें IRI करता हुआ जा रहा है, तो उपर के trend है यह फिर down cut trend है, सारी चीज सबसे पहले इनको father of technical analysis भी बोलते है Charles DAW को, सबसे पहले general में establish किया था, सबसे पहले publish भी यहीं पे हुआ था इसको आप detail में यहाँ पे study कर सकते हैं next इसके बाद अगर आप देखते हैं basic जो stock market है, उसमें secondary wave क्या होती है जो secondary reaction है, जब कभी भी उपर market जाता है, जैसा कि मैं आपको regular way से बताता हुआ चल रहा था कि market जब भी उपर यह निकल ला है तो थोड़ा यह correction आ रहा है, तो यह इसके लिए secondary wave का काम कर रही है, फिर उपर गया यह दुबारा इसके लिए secondary, यह सारी जो reaction है, यह secondary wave में है, जब तक market एक train में चलता आ जा रहा है, प्रीबियस लोग को cross नहीं कर रहा है, वो primary train को follow कर रहा है, bull का market है similar, just इसका opposite होता है bear का market, bear का market downtrend में आता हो जा रहा, pullback आया फिर downtrend आया, फिर bullback downtrend अब next जिसमें आप देखते हैं, तो basically तीन टाइप के market होते हैं एक होता है bull का market, दूसरा होता है bear का market तीसरा होता है range bond market होता है हम इसको ओध्वा डिटेल में देखते हैं तो doubt theory का bull trend है वो higher high कर रहा है, higher high क्यों कर रहा है यहां देख रहे है, previous low लगातार उपर है इसी को हम आपको पिछली जो class में हमने देखा था एविनिंग के नालसित कर रहे थे market लगातार lower low का formation कर रहा था तो हम नीचे के दरब जा रहे थे जब higher high का उसे एक महिना पहले higher high का कर रहा थे इसका adjust पोजित होता है lower low का अब इसमें हमें start कहां करना है, end कहां करना है अगर आप इसमें देखेंगे entry point के लिए तो जब यह first high बनाए, second correction के बाद भी इसको class करता है, तो यह हमारा entry point होता है और जब तक इस low को previous low को class नहीं करता, तब तो हमारा exit point नहीं आता है हमें train को follow करना होता है stop loss यहां यहां हम trail करते हुए चलते है अब इनके से इसके low कोई cross कर रहा है तो यह हमारे लिए, जो हमारा trailing stop loss होता है, hit करके निकल जाता है trailing stop loss कैसे लगाते हैं, उसको भी हम देखेंगे वीडियो में one by one करके तो आप उसके लिए मेरे साथ जूड़ सकते हैं next इसके बाद second phase हम देखते हैं कि बियर का market अभी हमने bull का market देखा बियर का market में जो LS लिखा है मतब lower high है, previous high से उसका नीचे high, अब यहां देखने लगाता just opposite होता है जो पहला high इसने बनाया है दूसरा है उससे नीचे, तीसरा है उससे नीचे, चौधा है उससे नीचे और entry हमारा होगा जब इसने previous low के जो उसके पहले का low बनाया है उसको cross करेगा तो यहां हमारा entry point आ जाता है अब इसके बाद में exit point हमारा यह रहेगा as per technical view की बात कर रहे है हम पहला technical answer है इसके बाद market lower low का formation करता हुआ चला है तो उस range में आपको बने रहना चलते जाना है lower low करता हुआ जब तक यह higher low नहीं करता है जब तक यह low को cross नहीं करता है जिससे यहां कर लो lower low था इसका higher low इसके उपर निकला है अब इस high के भी ओगर जो lower high था इसको भी cross करता है मतलब यह आपको exit करके निकल जाना है आप पर stop loss हिट कर देना है या फिर टेलिंग stop loss हिट हो जाना चाहिए अब next इसके बाद जो market में यह तो basic trend हो गया अब इसमें basically जो performance करते हैं दो लोग होते है वो होते हैं FYSDI और एक आजकल नई community आगई है वो है retail पहले भी थी लेकिन COVID के बाद से कुछ ज़्यादा active हो गई retail retail अपने यहाँ पे बहुत ज़्यादा powerful रखते हैं जिस movement में जिस direction में चलते हैं इंडियन मार्केट में अगर आप देखते हैं तो बहुत अच्छा participation हो रहा है क्योंकि अभी जितनी हमारी यहाँ पे trading होनी चाहिए जितना involvement होना चाहिए उतने लोग भी participate नहीं कर रहे है as per जो developed countries है उसके companies में तो दीरे दीरे retailers की power यहाँ बढ़ रही है तो definitely हमारे इंडियन मार्केट में जो हम nifty, bank nifty या फिर जिस भी sector में trading करते हैं वहाँ पे हमें अच्छा trend देखने हो मिलता है अगर आप यहाँ पे regularly से कुछ study चाहा रहे हैं और सीखना चाहा रहे हैं तो आप मेरे channel के साथ जूर सकते हैं अभी तक हमने यहाँ पे देखा जो basic trend था वो क्या होता है किस तरह से हम इसमे analysis करते हैं उसको हम अभी further next video में देखेंगे अगर आपको यह video यहाँ तक पसंद आई है तो आप यहाँ देख सकते हैं, like कर सकते हैं यह आपके लिए एक just introductory video थी introduction था किस तरह से trade होता है अब इसके बाद में हम detail में candlestick pattern किस तरह से काम करता है जबारी five stars रीज हैं वो कैसे काम करते हैं सपोर्ट रोजिस्टरिंग साथ में हम demand zone supply zone कैसे mark करते हैं सारी चीज़ें आपके लिए one by one करके मिलती रहेगे लेगिन आप video में like आना चाहिए तब ही यहाँ पे आपके लि नहाँ प्रूलि एंपके लिए नहाँ तरह से काना अपके लिए तुरी एंपके लिए।